खनिया रासी के नुसर जाने कौन से विवसाई से आप ज्यादा प्रक्ति कर सकते हैं भाग दो वर्तमान समय बड़ा स्पर्था का समय है इस काल में यह तई करना की कौन से विवसाई से उन्नति करेंगे यह कहपाना बड़ा ही मुश्किल है आज कल विवसाई भी बढ़कर अनेक प्रकार के हो गए है अताज योति सास्तर के अनुसार विवसाई का सही चैन करने के लिए अनुसंधानात्मक विशलेशन की बहुती अवसिक्ता होती है जोति सास्तर भी यही कहता है कि अपने रासी के हिसाब से अगर अपना करियर चुना जाए तो ज्यादातर सफलता का मुह नहीं देखना पड़ता और दूसरों से ज्यादा सफल होने के चांस बढ़ जाते है कई बार हम देखते है कि कोई व्यक्तिकार्य करते ही सफलता उनके कदम चुमती है तब लोग कहते है कि यहादमे मिट्टी को भी सोना बना देता है लेकिन यह उस आदमी का पूर्ण कमाल नहीं होता यह सब गरह रासी के प्रभाव से होता है तो जानते है कनियरासी वाले लोग कुन से विवसाई से ज्यादा सफल हो सकते है आपकी रासी से दस विस्थान पर मिथन रासी है और उनका आधिपत्य बूद्ध के पास है इसलिए आप लोग ब्रोकर, अक्सर योजग, संपादक, कुसल संचालक में ज्यादा सफल रहते है बूद्ध के प्रभाव के कारण आपकी बोधिक सकती कुछ विशेस होती है इसलिए आप लेखन, सिक्षा, साहित्य, आदिसी जुड़े क्षेत्रों से ज्यादा सफल होते है कन्या रासी वालों आप लोग अपनी योग्यता के बल पर ही आगे आते हो इसलिए आप एक्टिंग, म्यूजिक, टीचिंग, आदिसी जुड़े हुए विवसायों से सफल होते है साथ में मेनेजमेंट, फाइनेंस, मसिनरी, कंप्यूटर, मोबाइल के क्षेत्र में रोजगार या बिजनेस आजमा कर अपना भाग्या चमका सकते है आप लोग बहुत ही महत्वा कांक्षी होते हो इसलिए दिल और दिमाग दोनों से काम लेते हो आप धार्मिक संस्तानों से जुड़े कामकाज, हेल्थ इंस्योरंस, लाइफ इंस्योरंस और वकील, सलाहकार, अलिक शेत्रों से भी आप जल्द सफल हो सकते हो ओसोदी, खेती से जुड़े व्यवसाई, एवं हर बोदिक सेत्र में आप कामकाज एवं व्यवसाई में प्रगती कर सकते हो आप संपादक, नाटका, निरिक्षक, मेनेजर, ओपरेटर में भी विसेश शफल हो सकते हो साथ में आप बड़िया फोटोग्राफर भी बन सकते हो उपर दियेगे व्यवसाई एवं कामकाज कनिया रासी के आधार पर है आपकी जन्मकुनली में करमस्थान, भाग्यस्थान एवं धनस्थान के गरहों के आधार पर और भी अच्छे व्यवसाई एवं कामकाज केसे करे और केसे आगे बड़े ये भी जान सकते हैं नमस्कार जैक विद्धिक साथना चैनल में धर्मा और जोतिस आधारिदी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को दबाए नमस्कार